नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Group Theory की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। तो आज हम प्रूफ करेंगे Cayley's theorem. पहले उसका स्टेटमेंट देखेंगे, फिर उसको हम प्रूफ करेंगे। तो यहाँ पे स्टेटमेंट हमारा किस तरह से है कि every finite group G is isomorphic to a group of permutation. ठीक है, permutation का मतलब क्या होता है? सिमेट्री। सिमेट्री का मतलब क्या होता है? One one on to map. ठीक है, तो पहले हम क्या करेंगे, एक ग्रुप बनाएंगे परम्यूटेशंस का और फिर हम शो करेंगे कि वो isomorphic होगा जी के। ठीक है, तो यहाँ पे प्रूफ है हमारा, let define a mapping f of a from G to G by f of a x is equals to a x for all x belongs to G. ये हमने मैप डिफाइन किया है। तो अब ये इसको हमें क्या प्रूफ करना पड़ेगा कि वन वन और ऑन टू होगा, तब हम इसको बोलेंगे कि ये हमारा एक permutation है। तो यहाँ पे देखो, now for x comma y belongs to G, f of a x is equals to f of y, ये इंप्लाई करेगा a x is equals to a y. अब चूंकि यहाँ पे ये ए एक्स हमारे ग्रुप के एलिमेंट्स हैं तो ग्रुप में कैंसिलेशन लॉ होल्ड करता है, तो बाई लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ ये इंप्लाई करेगा x is equals to y और ये इंप्लाई करेगा f of a is one one. तो वन वन प्रूफ हो गया। अब देखो ऑन टू प्रूफ करना है। Let z belongs to G such that there exist x belongs to G such that f of a x is equals to z. तो हमने एक कोडोमेन में z लिया और उसके लिए हमने मान लिया कि डोमेन में x है such that f of a x is equals to z। अब हमें एक चूंकि आर्बिट्रेरी z लिया तो z को हमें x के फॉर्म में लिखना पड़ेगा, तो वही चीज़ हम यहाँ करेंगे। सॉरी, z को नहीं लिखना पड़ेगा चूँकि z तो हमने लिया है, x को हमें जो है वो z के फॉर्म में लिखना पड़ेगा। इसको हम क्या लिख सकते हैं, a x is equals to z, ये इम्प्लाई करेगा x is equals to a inverse z। तो अब देखो, then for any z belongs to G there exist a inverse z belongs to G such that f of a a inverse z is equals to z। ठीक है, तो इस इसमें कोई भी हम एलिमेंट ले रहे हैं उसके लिए हमें इस तरह का एलिमेंट मिल रहा है जो इसकी प्री इमेज है, तो ये इम्प्लाई करेगा f of a is onto, और चूंकि यहाँ पे एफ वन वन है ऑन टू है, तो ये इम्प्लाई करेगा f of a is permutation और symmetry on G. Bijection map होता है उस जो अगर, तो उसी को हम बोलते हैं कि या तो उसको permutation भी बोलते हैं और सिमेट्री भी बोलते हैं। अब हम एक सेट डिफाइन करते हैं किस तरह से, जी प्राइम। इसमें हमने क्या लिया है, f of a a belongs to G, यानी जितने भी पॉसिबल सिमेट्रीज हैं उन सबको ले लिया हमने। इसमें किस तरह के एलिमेंट होंगे, जैसे यहाँ पे एफ ऑफ ए है तो एफ ऑफ ए एक्स किस तरह से डिफाइन होगा, a x. F of b हमारा ये किस तरह से डिफाइन होगा, बी एक्स। अब अगर ए और बी इक्वल नहीं है तो ये भी मैप भी जो है वो हमारे अलग अलग होंगे।
अब यहाँ पे देखो, ये हमने एक सेट बनाया है। अब हमें क्या प्रूफ करना पड़ेगा कि ये हमारा ग्रुप है। अगर ये हमारा ग्रुप हुआ तो हम कहेंगे कि यहाँ पे ये सेट ऑफ परमुटेशन यानी कि परमुटेशन ग्रुप है, और फिर हम इसी जी प्राइम को जी के isomorphic शो कर देंगे। प्रूफ थोड़ा सा लंबा है लेकिन आसान सा है अगर आप समझ समझ लें तो। अब यहाँ पे देखो, we have to proof G prime is a group. Let f of A f of B belongs to G prime. Group के लिए क्या क्या होता है, सबसे पहले तो हमें क्लोज्ड प्रूफ करना होता है, फिर हमें क्या प्रूफ करना होता है, एसोसिएटिविटी, उसके बाद में एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, फिर एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स। तो यहाँ पे देखो, पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ये क्लोज्ड है कि नहीं है। F of A into f of B, उस इसके ऊपर हम एक्स ले लेते हैं तो ये हो जाएगा f of A f of B x, f of A और ये एफ ऑफ बी एक्स क्या हो जाएगा बी एक्स, ये क्या हो जाएगा हमारा, इसको अगर हम एज एक्स कंसीडर करें तो ये आ जाएगा ए बी एक्स, ठीक है। अब ए बी एक्स हमारे जी के एलिमेंट्स हैं तो एसोसिएटिविटी का इस्तेमाल करेंगे तो ये हो जाएगा ए बी एक्स और इसको हम लिख सकते हैं f of A B x, ठीक है। अब यहाँ पे f of A into f of B किसके इक्वल आ गया, एफ ऑफ ए बी के इक्वल आ गया। ए बी हमारा कहाँ होगा, जी में होगा, चूँकि ए जी में है बी जी में, तो ए बी भी जी में होगा, और इस तरह से ये हमारा एफ ऑफ ए बी कहाँ बिलोंग कर जाएगा, जी प्राइम में। तो हम कह सकते हैं कि G prime over composition is closed. अब हमें क्या प्रूफ करना है कि सेकंड एसोसिएटिविटी लॉ, ठीक है। तो यहाँ पे f of A f of B f of C हमने तीन एलिमेंट ले लिए जी प्राइम में। अब हमें क्या शो करना है कि f of f B dot C f of C, इसके ऊपर हमने ब्रैकेट लगाया और हमें ये क्या शो करना है कि ये इसके ऊपर ब्रैकेट उसके इक्वल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे f of A f of B into f of C ये हमारा किसके इक्वल है, यहाँ पे हमने देखा इसको हम लिख सकते हैं एफ ऑफ बी सी, और इसको चूंकि हम अगर इसको बी सी को कुछ और मान लें, बी प्राइम मान लें, तो फिर हम इसके ऊपर इसको अप्लाई कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा f of A B C. अब ए बी सी ग्रुप के एलिमेंट है तो वहाँ पे तो एसोसिएटिविटी एसोसिएटिविटी होल्ड करती है, तो इसको हम लिख सकते हैं f of A B C, और फिर हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसी का इस्तेमाल करेंगे f of A into f of B into f of C. तो ये इम्प्लाई करेगा G prime over composition is a associative, ठीक है। अब हम आइडेंटिटी एग्जिस्टेंस की बात करते हैं। आइडेंटिटी के बारे में जानते हैं कि अगर ए कोई हमारा एलिमेंट है, ई हमारा कोई दूसरा एलिमेंट है, और ये अगर हमारा ए के इक्वल आ जाए तो यहाँ पे हम बोलेंगे ई इज आइडेंटिटी, ठीक है। आइडेंटिटी यहाँ पे ई इंटू ए की भी बात करते हैं, लेकिन चूंकि यहाँ पे हम अगर एक तरफ से प्रूफ कर दें तो सिमिलर प्रूफ इसका भी हो जाएगा।
अब यहाँ पे देखो f of A into f of E is equals to f of A, और इसी को हम करें f of E into f of A, तो एफ ऑफ ई हमारा क्या होगा, आइडेंटिटी होगा। तो अब हम इसी आइडेंटिटी को फाइंड आउट करेंगे कि ये हमारी किस तरह की आइडेंटिटी होगी। तो यहाँ पे हमने दोनों तरफ एक्स ले लिया, तो ये हो जाएगा f of A into f of A of f of E of x, ठीक है। यहाँ पे कंपोजिशन है, इंटू नहीं है। फ़र्क होता है, जैसे एफ डॉट जी अगर ये इंटू है तो इसको हम लिखेंगे f of x into g of x. अगर ये कंपोजिशन है तो यहाँ पे हम इसको लिखेंगे f of g of x, ठीक है। तो यहाँ पे एक कंपोजिशन है, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, f of A f of E x, इसको हम लिख सकते हैं ई एक्स। अब यहाँ पे देखो ये f of A E x है, ये एफ ऑफ ए एक्स है, और हम जानते हैं कि एफ ऑफ ए हमारा क्या है, वन वन है, चूँकि अभी हम लास्ट में प्रूफ करके आए ये वन वन और ऑन टू होता है, तो ये इक्वल हो जाएगा E x is equals to x. तो अब चूँकि यहाँ पे एक्स हमारा आर्बिट्रेरी जी का है तो E x is equals to x मिल रहा है, तो ये इंप्लाई करेगा E is identity of G. तो ये इस तरह से हमारा एफ ऑफ ई जो है वो आइडेंटिटी हो जाएगा जी प्राइम का, जहाँ पर ई जो है वो आइडेंटिटी होगा जी का। अब हम एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स की बात करते हैं, तो यहाँ पे इनवर्स के बारे में हम जानते हैं कि हमने एक एलिमेंट लिया f of A belongs to G prime and f B is a inverse of f of A. हमने मान लिया कि ये इसका इनवर्स है, तो इनवर्स के बारे में हम जानते हैं क्या करता है ये, f of A into f of B ये हमारा आइडेंटिटी पे भेज देगा, ठीक है। अब यहाँ पे f of A into f of B ये हम क्या लिख सकते हैं, f of A B is equals to f of E. यहाँ से हम लिख सकते हैं A B is equals to E, ठीक है। यहाँ से हम देख सकते हैं कि बी हमारा क्या आएगा, ए इनवर्स के इक्वल आएगा। तो f of A inverse is a inverse of f of A, जहाँ पे ए इनवर्स हमारा क्या है, ए का इनवर्स है। तो यहाँ पे हमें इनवर्स मिल गया, आइडेंटिटी मिल गया, एसोसिएटिविटी प्रूफ कर दिया और क्लोज्ड भी प्रूफ किया। तो इससे हम कह सकते हैं कि G prime is a group, ठीक है। तो ये इम्प्लाई करेगा G prime is a group with respect to composition. Now we shall show that G is isomorphic to G prime. अब हमें क्या प्रूफ करना है कि जी जो है वो isomorphic होगा जी प्राइम का। तो isomorphic के लिए हम एक मैप ढूंढेंगे जो कि आइसोमॉर्फिज्म फॉर्म करे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक फाई मैप डिफाइन किया जी से जी प्राइम पे। किस तरह से डिफाइन किया, f of A is equals to f A, sorry phi of A is equals to f A for all A belongs to G. अब हमें क्या प्रूफ करना है कि ये हमारा वन वन होगा, ऑन टू होगा, होमोमॉर्फिज्म होगा। तो पहले हम वन वन प्रूफ कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हमें फाई is one one ये प्रूफ करना है। अब देखो let a comma b belongs to G such that phi of a is equals to phi of b, ये इंप्लाई करेगा f of a is equals to f of b. अब यहाँ पे देखो इसका मतलब क्या होता है, अगर दो फंक्शन इक्वल हैं इसका मतलब ये होता है कि if f is equals to g, this implies that f of x is equals to g of x for all x belongs to जो भी हमारा डोमेन दे रखा हो, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे डोमेन हमारा g है, तो यहाँ पे f of a x is equals to f of b x होगा for all x belongs to G. तो दो फंक्शन कब इक्वल होते हैं, जब उनकी डोमेन के हर एक एलिमेंट के लिए उनकी वैल्यू क्या हो, इक्वल आए। ये हमारा किसके इक्वल आ जाएगा, ए एक्स के, ये किसके इक्वल आ जाएगा, बी एक्स के। राइट कैंसिलेशन लॉ लगा देंगे तो ये हो जाएगा a is equals to b, तो ये इंप्लाई करेगा फाई इज वन वन। अब हमें क्या शो करना है कि फाई हमारा ऑन टू है, ठीक है। ऑन टू की डेफिनेशन क्या होती है, हम को डोमेन में एक एलिमेंट लेते हैं, उसके लिए एक हम प्री इमेज दिखा देते हैं डोमेन में। तो let f of a be any element of G prime. तो हमने कोडोमेन में एक एलिमेंट लिया arbitrary, this implies that f of a belongs to G, sorry f of a belongs to G prime, f of a belongs to G prime when a belongs to G, क्योंकि यहाँ पे जो सफिक्स में ए होता है ये हमारा कहाँ से आता है, जी से आता है। तो यहाँ पे ये क्या इंप्लाई करेगा, now phi जी से जी प्राइम पर है, be are be the mapping and a belongs to G, therefore f of a is equals to f a. यानी एफ ऑफ ए अगर हम कोई भी जी प्राइम में ले रहे हैं तो उसके लिए हमेशा एक ए मिलेगा, ठीक है, such that f of a is equals to phi of a is equals to f of a. ये इंप्लाई करेगा फाई इज ऑन टू। तो यहाँ पे हमने फाई को वन वन प्रूफ किया, ऑन टू प्रूफ किया। अब हम इसको होमोमॉर्फिज्म प्रूफ करेंगे। होमोमॉर्फिज्म क्या होता है, phi of a b is equals to phi of a into phi of b, ये प्रूफ करना है। तो हमने दो एलिमेंट लिए ए और बी जी में, तो हमने इस तरह से लिखा phi of a b is equals to, चूँकि यहाँ पे फाई ऑफ ए बी किसके इक्वल है, एफ ऑफ ए बी के इक्वल है, ये किसके इक्वल हो जाएगा, f of a into f of b के इक्वल हो जाएगा। यहाँ पे ये हमारा किसके इक्वल है, फाई ए के इक्वल है इंटू फाई बी, ठीक है। तो फाई हमारा होमोमॉर्फिज्म हो जाएगा। ये इंप्लाई करेगा G is isomorphic to G prime where G prime is a permutation group. तो यहाँ पे ये हमारा प्रूफ हो गया कि कोई भी अगर ग्रुप फाइनाइट है तो वो हमारा परमुटेशन ग्रुप के isomorphic होगा। यही हमारा Cayley's theorem का स्टेटमेंट था। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।